सुरेश के लिए आप लोग सब तालिया बजाएंगे तू इतना हुदास क्यों है रहे? मुझे 20 मार्क्स मिले हैं और तुझे? 40 मैट्स में इसे 20 मिले, इसे 40 और मुझे 35 मिला है तो हम क्लास में फर्स्ट आये हैं ये क्या कह रहे हो? सुरेश को 90 मार्क्स मिले हैं हम तीनों के मार्क्स जोटे तो 95 होते हैं तुम तीनों लोग मिलकर 95 लाये हो और सुरेश ने अकेले ही 90 स्कोर किये हैं राज नीती में 20, 40 और 35 सीट्स लाकर एक जूट होकर ये हैं क्यूए्स क्यूए्स आमरे हीरों की! क्या! आमरे हीरों की! क्या! प्रफेंट के साथ लफड़ा हो गया यार वह फिल्म का इंटरवेल के बात का डपा लेकर भाग गया यह बात अगर फैंस को पता लगए तो सोचल क्या होगा ये तू उसके लिए इतना घबरा क्यों रहा है तू बस फिल्म स्टार्ट कर रामाचारी उसे एंड करेगा ये बजाओ रहे सुनो रामाचारी तुम कहा हो कboys आप्ते पायण कोरुघ का है करे डंते बुदिंग मारा क्यों Sky Master किस्शे मारा किस्शे हाई? पो किसे मारा, बुद्दोसे चार। पो किसा किस्शे किस्शने चाहूद बुद्द्दिंग पो किस्शने युद्दिंग कौन है रहे तु पताएगा कौन है तु पैन हो क्या कहा पैन है पैन है तो थेटर में जा नाच गा फोटो पे हार चढ़ा दूद से नहला यहां आकर पोस क्यों दे रहा है असली फैन से रिफ नाच गाना फोटो पे हार और दूद नहीं चढ़ाते है अपने हीरो की तरह दुश्मन को खतम करते हैं तु एक मामूली फैन है तो हीरो के माफिक डालोग बाजी क्यों कर रहा है हर हीरो हीरो बनने से पहले वो भी किसी न किसी का फैन ही रहता है फैन्स हाथ थामले तो वो स्टार है हाथ उठाले तो वार है हाथ देख ले इस फैन में तम है कि नहीं आई आजा पहलू करते हम थे सोल लिवेरो वें में पेन सब्सक्राइब डने से बाज अनौइ ज में से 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 लए मात प्राइब एक में करेने से विफाह उटेशा रहा है कि अ कर हैं आएथ सियुवटी एरो का यार हैतू जलता अगार है तू जलती वोलेंट हो जाय तू हमारा ही जो है तू सूरत की रॉष्णी है तू अधेरा मिधाये तू जुल्म का सावना करे तू दुश्मन को जीरो बनाये तू राँ जारी है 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 जारी है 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 यह तू है है तेरे श्माइ रॉकिंग तेरा स्टाइ जब भू जाए तू आए कोड़े सत्ती पाइ जलाए तू पिसाइ है जो कोई इसका रस्ता काथे उसे मारे ये जोगरा ना कभी इसे पंगा लेना सहना ये नगरा चाचा हुआ ही करू लाइ शुरू उठा के कॉलर बनू सबका गुरू अपनी मरसी चलती करू बंग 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 रमाचारी रमा रमाचारी जाचारी तारी इसकारी अपनी वाचारी दो वाचारी एक आपकर आपकर तु है यार, करता सबसे भ्यार, तुप्चाना दिलता, तुप्चाना दिलता, तुप्चाना दिलता, नेरा परे जिस पेवार, हो जाए पेकार, एक दिक चाहिए ये रामाचारी देता है बस एक बार ही वार्निंग इस लाह में आने की ना कोई करता है डेरिंग होता है सब का हिसाब यहाँ रोग ना पाए मुझे यह जहाँ आपके मी परसी चलती कर दो बैंक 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 रामाचारी रामाचारी या रुक रुक यार है तू अरे यार इता तर्टेगा तूं मेरा दोस्ते थोड़ा जिगर रख रहे है मेरे बाप तू जा अगर मेरी मां को पता चला कि मैंने तुछसे अभी दोस्ती रखे तो मेरा जीन अहराम हो जाएगा तू जा भाई कर दोस्ति ना रखने के लिए मैंने कितनी बार समझाएं तेरा फ्रेंड सरकल ही बता रहा है कि तू किस रहा पर जा रहा है रामचारी पापा चलेगे उज्जा पापा के स्कुटर का सौन इसके लिए अलाम है उनके जाने के बाद ही तूटता है पापा जब सो जाते हैं फिर तू घर आता है कैसे कैसे लोगों से तुम्हें मैंने लड़ते हुए देखा और पता नहीं क्यूंबचपन से तुमने पापा कोई दुश्मन बना रखा है मैंने उन्हें दुश्मन बना के नहीं रखा है, उन्होंने बना है, मैं जो भी काम करता हूं, उनको हमेशा गलत लगता है, तुझे वो जितना प्यार करते हैं, उसमें से 10% भी अगर मुझे मिल जाए न? हैरी पापा की कही हर बात मानता है, उनसे बिना पूछे एक कदम नहीं उठा था, ये मन लगा के पढ़ाई भी करता है, इसलिए वो इससे हमेशा खुश रहते हैं, और तु? मैं इसकी तरह नहीं रह सकता हूं, और कभीए एकसपट भी मत करना, ये फर्स्ट बेंच वाल है, मैं लास्ट बेंच वाल हूँ, इसे बताहिए, सब्सक्राइब के लिए वो बिल्कुल साही है क्या आज वो हीरो कॉलेज में आया है हमें कॉलेज छोड़के जाना पड़ेगा उसे देखते ही वो आखों में बस जाता है जू लड़के उससे शादी करेगी वो बहुत ही लखी होगी नमस्ते भाई अबे कैसा है चोटे और तेरे प्रिंसिपल श्रीनिवास मूर्ति की क्या हाल चाल है पहले जैसे थे वैसे ही है आपका नाम लेकर होते हैं बिगड़ता मोबाईल ही है भाई पूरी संसकारी लड़की भाई इसके चेहरे की रौनक तो देख ऐसे लड़कियों के सामने सिग्रेट पीना है सॉरी तुम दुखी मत होना देख फेल हुआ था तब ही तुम मेरे साथ थी पी यूसी में तीन साल था तब ही तुम मेरे साथ थी लेकिन ऐसी लड़कियों के सामने तुम मताना Everybody say, hey, hey, hey College college कहलाने के लाइक नहीं ना एक जमाने में हर लड़की के लिए अच्छा लड़का ढूंडा जाता था लेकिन आजकल हमारे लड़के को एक अच्छी लड़की मिल गई तो उसके किसमत समझ लो आजकल की लड़कीों से तो हमें उपर वाला ही बचा सोरी सोरी प्लीज मेरी हेल्प करो वो मेरे पीछे पड़ा है दम लगाने के लिए दम है उन्हें फेस करने का दम नहीं है आज मेरा कॉलज में फर्स टे है इसलिए रैगिंग कर रहे हैं जबरदस्ती सिग्रेट पिलाई मुझे यहां तक तो ठीक है पर अब बहुत बार कर रहे हैं वो चाहते हैं कि मैं उससे सबके सामने किस करो फिकर मत करो बहुत दम है तुम में जब इजब इजब पर बात आती है तो लड़कियां भी शेर नहीं बन जाती है ए रामाचारी जिस मेटर में तेरा लेना देना नहीं है उसमें इन्वाल मत हो ये पूरा कालेज अप उनका इलाका है तेरे लिए अच्छा होगा कि अप उनसे पंगा मत ले और साइलेंटली निकल ले सुना में तूफान और आंधी कभी कबार आती है वो भी बिना बता है लेकिन जब भी आती है तो इतनी जौर से आती है कि सब कुछ तबाह करके जाती है यहां मेरा कितना जोर है तू नहीं जानता मेरे आने से पहले यहां दूसरों का जोर चलता है पर मेरे आते ही मेरा जोर चलता है कितना जोर चलता है कितना जहीं कितना बेंगा, पुटे कितना जा जुटेस Spe encender कितना फंते ही बाहना जुटे से फDO पनाता है प्रिऴ मैं दोफ और कि अुझ डिल्ड गॉइँ और कि अधु नुझ झाल को जुझ झाल क्वार्ट एक प्माटनर नहां धैंक को विर Champs और ओल खिर लोग समा जा ज्रेव 1 झाल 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 तो झाल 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 जाल झाल झाल ! जट कुलिसेषिच्च थैसरो कर दो किस आधा मैं जरूप्छणा उब ही ज hell यह वो वो बेचारा बहुत अच्छा लड़का है, सिर्फ तेरी प्रॉब्लेम की वज़े से आज उसी पुलिस का दंडा खाना होगा हाँ, उस लोफर के साथ ऐसा ही होना चाहिए, जैसी करनी वैसी भरनी सर, मुझे चाने दीजिये न स्टूडिंट होकर पता नहीं कैसे रहना है, पबलीक के बीच में तुम लोग दंगा फसाद करते हो, तुम सब को पुलिस के चार्ट डंडे पढ़ेंगे न, तब सही रास्ते पर आ जाओगे सर, आप पेरे रास्ते को समझ ही नहीं पा रहे हो, तो तुम भी बता दो, मैं तो उस लड़की के हेल्प कर रहा था, आप चाहो तो उससे पूछ लीजे न, इससे, इससे इसक्यूज मी सर, आपने गलत इंसान को बकड़ लिया, कॉलेज में वो लोग मेरी रैगिंग कर रहे थे, इन्होंने तो मुझे बचाया है, अब तो आपको पता चल गया न, कि मेरा ट्रैक रेकॉड कैसा है, सर, तांक यू, आपने मेरे लिए बहुत रिस्क उठाया, तु मुझे अपना फोन नंबर देंगे, ले लो, 9008190082, मिस्ट कॉल करोगी, तो मैं उठाओंगा नहीं, मैं साथ दूँगा सोचकर बेवजा लफड़ा करोगी, तो मैं आओंगा नहीं, उसके लिए पुलिस वाले हैं, हंड्रेट नंबर्स में डायल करना, वो सही एड्रेस प रामसी, उस लड़की के हिसाब से ये बिल्कुल बेकसूर है, तो फिर इसके नाम से कंप्लेंड क्यों दर्ज किया गया, मेरे खिलाब किसने कंप्लेंड लिखवाई है, शंकर जी ने लिखवाया है, कौन है ये शंकर, उसे पुलिस टेसन बलाओ, शंकर जी, उनको आने में आदा खंटा लगे के तब तक बेरेनी ओर्डर कीजिए ना सब, इसने कॉलेज में हो रहे है, रैकिंग का विरोत किया, लड़का बहुत ही शरीफ है, अपना कंप्लेंड वापस ले लीजे, अच्छा ये बताइए, इससे आप जानते कैसे है, मेरे पापा है सर, अहां, पापा भी ना, सारी दुनिया का कहां मानते हैं, लेगिन खुद के बेटी का कहां नहीं मानेंगे, अरे मेरी किसमत में पढ़ाई नहीं लिखी है, तो इसमें मेरी क्या गलती, बेटा गलती करता है, तो पापा उसे डाटते हैं, लेकिन ये तो दूर भागते हैं, नमस्ते हैं, तू तो फिर से आगर जोईन होगा, सैलरी बढ़ा दी ना, इसलिए, भाई साब, आपको आए कितनी दिर होगी, काफी दिर से आया हूँ, हम बाद में बात करेंगे, मैच बहुत इंटरस्टिंग है, गिता बेटा, गिता बेटा, जरा दो कप स्ट्रॉंग कॉफी लेकिया, बेटा, बहुत टेंशन वाला मैच है, शक्कर ज़रूर डालना, कोई ज़रूरत नहीं है, आपका शुगर 240 और BP 120 है, दो बार हाट अटक आचुका है, ए शक्कर मत डालना, ए रामाचारी, तू कहां यहां पर बैठना, इंडिया जीतेगा ना, पक्का, तू कहां चला, तू बैठा रहेगा, तो इंडिया जीत चाहेगी, तू यहीं रहे, अब दो बाल बाकी है, और छे रेंचाहिए, जीतेंगे अंकल, गीता कैसी है भाई साब, अच्छी है बेटा, वो ही मेरा ख्याल रखती है, स्टेडी भी करती है, दोनों काम में आवल है मेरी बेटी, हाई, कैसे अंकल, अब मैं ठीक हो बेटा, कॉंग्रेट्स, वो मोशन मिला है ना तुझे, जी अंकल, हैरी को आप नहीं पढ़ा है, इस अच्छी नोकरी मिली है उसे, हमारी जिम्मेदारी भी हैरी ने उठा ली है, आपका हैसान हम कभी नहीं पर सकते, रिश्टिय दारी में हैसान कहा होता है, इनमें और मेरे बच्चों में क्या फर्ख है, दोनों तुम्हारा नाम रौशन करेंगे, नाम तो ज़रूर रौशन करेंगे लेकिन वक्ती बताएगा कि अच्छे के लिए या फिर बुरे के लिए दिव्यादे को शूट पाथ करो प्लीज डिलीट मारो तो पांच सो रुपया लगेंगे पांच सो रुपया पुलिस वाले भी तेरे जैसे नहीं है सौ रुपय में सेट्लिमेंट कर लेते हैं य पापस लोटा देंगी तो खुश हो जाओगे ना तुम जान जल रही है जाके मोरे भाईया की डिवीडी देख ले तब पता चलेगा बहन कैसी होती है तू एक साल और बोर्डिंग में रहती तो वही तेरी पड़ाई पूरी हो जाती लेकिन तेरे पापा को इतनी समझ कहां मैं आप सबको वहाँ बहुत मैंस कर रही थी मेरा वहाँ बिलकुल मन नहीं लग रहा था माँ ये कॉलेज भी सच में बहुत अच्छा है यह लोग चाहे कॉलेज में हो या फिर इस इलाके में अपने आपको संभालना किसी लड़के को ज्यादा इंटेटेंट मत करना अशो मैं हूँ मेरे दोस्त लोग भी है तो टेंशन मतले मुझे सिक्यार्टी की ज़रुरत नहीं है मेरी सेफटी के बिलकुल टेंशन मतलो और हां तुम्हें कोई सतार है तो बता दो मैं उससे ने पटलूंगी सर सर अज रामचारी कॉलेज में आया है क्या क्यों क्या हुआ तुम्हारी अटेंडेंश शॉट है या फिर कोई डोनेशन की प्रोब्लम है या फिर कोई लुच्चा लफंगा आवारा लड़का तुम्हारे पीशे पढ़ गया है बताओ क्या बात है ऐसी कोई बात नहीं है सर उसे सिर्फ हाय कहना था मुझे इसलिए सिर्फ हाय कहना था वो डेली कॉलेज में हाजनी नहीं लगाता है लेकिन चाय की टपरी पर मिल जाएगा वहाँ जाके देख लो सकती आएक्स्कीज मी रामचारी आज तुम्हारे आया था क्या नहीं वाड़म वो सिगड़ेट तो पींता ना पीता अउसकी ऐले अच्छी है या फिर बूरी है सिगड़ेट को अच्छी ह। बुरी होती है क्या मेडम सब तो धुमाई है पासा पासा जी भाई अच्कल तु बहुत आधागिरी कर रहे हैं लड़कियों को खूरता है तेरे घर पे मा बहुत आता हूं भाई वो मुझे देखती है तुम मैं उसे देखता हूं उसके घर में बाप भाई नहीं है क्या है वो भी फुल लोफर है भाई पका प्यार करने वाली लड़कियां जब मुड़ कर देखती है दिल हिल जाता है वो किलर है बॉस उनकी आखों में इंकमिंग और आउट को इंग दोनों दिखाई दे तो लव है भाई लव सुन दुबारा तेरी शिकायत आई ना तो तेरा गाल लाल कर दूँगा इसे सुधार ने निकला तो यह मुझे कले तरह पे ले जा रहा है यह उस लड़की में इतना इंट्रस्ट क्यों ले रहा है उसका जादो चल रहा है पहले ही शर्ते रख देना तो आगे तकलिफ कम होगी उसमें गुस्सा बहुत है वो किसी की भी नहीं सुनता उसे सिगरेट पीने की बूरी आदत है माना के सिगरेट के आदत बुरी है लेकिन वो लड़का बहुत अच्छा है उसके जितना जिगरवाला लड़का इस पूरे कॉलेज में ढून कर भी नहीं मिलेगा उसकी हसी उसकी बातें कैसी है भाई कॉलेज के टाइम हो गया मैं जाओं क्या ए तेरा टाइम पूरा करूं क्या और बोलूं क्या भाई बार बार उसके करीब जाने का मन करता है वो और उसकी बातें याद आने लगती है बोल तो एकदम सहीरा है औरे डबह न हम यारों ऑसे क्यों गया है मेरे हिसाब से राम चरी को लव हो गया यह लव कि वंऱ उसकी हारकतों से मुझे लग रहा है कि वन वे होगा अरे भाई तो तुझे उसकी मदद करनी चाहिए क्यों भई रामाचारी ये प्यार बहुत खतरनाक चीज है भई सोच समझ करी कुछ नहीं किया ये प्यार भी बिना सोचे हो गया देख रामाचारी तू अकेला है ये अराम से जी रहा है ये प्रेम रोग जब लगता है तो डेली रात को बात करनी पड़ती है नौनलय ना पढ़ता है ऑर यह सिग्रेट चुपा चुपा पाके पीना पढ़ताय पैग भी लिमिट में लगाना है ये सब तरे वह the school बनेगा त आपकी द्वारा डाइल किया हूए नमबर घांबर यृश्ट है, क्रिपया थोड़ी देर बात परह। आपकी दोरह टाइल किया हुआ नमबर大家好 आप सुपड़ सेघ्ज पर तुम ने कमाल ही कर दिया और किसट्र के तुम आज के सबसे बड़े सुपरिस्टार हो यार औरों को आने दो, नया पन लाने दो, हिंदुस्तानी संगित पूरी दुनिया में गूंजनी चाहिए हाई हाई अपना मोबाइल दोगे जरा क्यों, तुम्हारे मोबाइल में बैलेंस नहीं है क्या कल से लेकर आज तक दस बार पोन कर चुकी हुम है फोन उठाने में तुम्हें प्रॉब्लम क्या है लड़कियों का नंबर लेने के लिए लड़की तडबते हैं एक मिस्ट कॉल दे दे तो मोबाइल का दम निकलने तक बात करते हैं और एक तुम होजी से कोई फर्क ही नहीं पड़ता, क्यों? अगर ये सिम चाहिए, तो कल से तुम्हें रोज कॉलज में प्रेजन रहना पड़ेगा ये रामाचारी, तत्तू और डबबा के रात को मिलने की जगा है जो एक चाचा हमारे लिए छोड़ गया है हम तीनों मिलते मिलते दोस्त बन गया है और पिते-पिते, close friend हो गए आप सोच रहे होंगे कि ये साइड में रखा blackboard क्यों है ये रामाचारी का concept है हम लोग क्यों पिते हैं, इसका कारण हम लोग यहां लिखते हैं रीजन जानने के बाद रामाचारी डिसाइड करता है कि कि कितना पिना है फ्रेंड्स लोग जादा पिकर बरबाद ना हो, इसलिए ये डोज है ए भाई, किन खायालों में खोया हुआ है, चल शुरू करते हैं दत्तो, पारटे की वज़ा क्या है यार आज मैं बहुत खोश है यार, हॉस्टल में रहने वाली मेरी बहन घर लोट आई है सिस्टर सेंटिमेंट, सिक्स्टी, और डबबा, अब तू बता, मैं क्या बता हूँ, लव फेलियर है यार आज भी सिर्फ सोड़ा, कम से कम थर्टी तो पीने दे यार लव और पैसे के माल में में जो फेल होता है वो एक नमर का लूसर होता है या तो खुद को समालो, या गम भूल जाओ, इतने से गम नहीं जाएगा, मुझे ये पीना पड़ेगा वन ट्वेंटी लिखा, वन ट्वेंटी किस खुशी में भाई, लव पहले 30 उसका पता लगाया उसके लिए, दूसरे 30 मेरा मोबाइल तोड़ा इसलिए, तीसरे 30 मेरा सिम कार्ट ले गई इसलिए, और लास्ट के 30 मुझे डेली कॉलेज जाना पड़ेगा उसके लिए चियर्स प्यारे, इतनी जल्दी डेवलप्मेंट कैसे हो गया, जिसे तु ढूंड रहा था, वो मिल गई वो भी तेरे लाके में, लगता है वो लड़की तुझ में ज्यादा इंट्रेस्टेड है, देखना या, किसमत का भी क्या खेल है, जो लड़के हमारी तरह शाराफत की सिंदि मैं सुन रहा हूं, तो इसका मतलब यह नहीं कि जो मन में आया वो भकता चला जाए, तु मेरा सपोर्ट कर या मत कर, रामाचारी तो प्यार की राह में निकल चुका है, कल से हमारा प्यार बिना है रुके चलता चला जाएगा, सुन, उस लड़की ने ओके करी दिया है, तो आज से तुम दोनों के प्यार को मेरा फुल सपोर्ट, उसके घरवाले क्या, कोई भी बीच में आया, तो मैं तेरे साथ ख़़ा रहा हूंगा, अब आगे मैं क्या करूं, और क्या करेगा, जा के प्रोपोस कर यार, तु जुप कर यार, लड़की को तो तुने आल्मोस्ट पटा लिया, अब घरवालों को पटा, वरना लास मोमेंट पे बोलेगी, ओहु, मेरे घरवाले नहीं मान रहे, और तुझे टांग दे दे, है, क्यो उसे घर तक पहुंचाने का आइडिया दे रहा है, प्यारे, ये तेरे घर तक नहीं पहुंचेगा, तु टेंचन मत ले, आँ पहुंचे। ताथा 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 क्या बॉस सब को यहां से बाहर निकलूं क्या मैं यहां रेप करने आया हूं क्या तू अपना ठककन बंद रहा है मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है यहां आईए मास्टर जी यू कंटिनियूं फाइव फोर प्री टू ऑम ताथा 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 क्या बताओं जबसे तुम सिम काट ले गई हो मेरा फोन आना ही बंद हो गया है तुम्हारे जाने के दस मिनिट बाद मुझे हैसास हुआ कि तुम सिर्फ मेरा सिम काड ही नहीं ले गई बलकि मेरा दिल भी ले गई हो आज के बाद अन्नोन नमबर से ही नहीं कॉल सेंटर से भी फोन करोगी तो भी रिसीव करूँगा सिर्फ मोबाल से ही नहीं पबलिक बूच से भी मिस्ट कॉल दोगी तो भी उसका जवाब दूगा इसके अलावा तुम्हारे पहचान का कोई लॉयर होगा तो मुझे एक एंटिसिपेटरी बेल दिलवा दो ना क्योंकि आज के बाद कोई तुम्हें घूरेगा छेड़ेगा या आखें उठा कर भी देखेगा तो मैं उससे जिंदा गाड़ दूगा उसके बाद मैं जेल चला जाओंगा तो तुम्हारी हिफाज़त कौन करेगा यूनो दिल में एक लहर से उठ रही है टेंशन में सेंटेंस फॉर्मेशन गलत हो गया हो तो एड़्जस कर ले ना इसमें शादी का जोड़ा हल्दे कुम-कुम चूड़ियां भूल सब कुछ है आज के शुब मौके पर मैं इसे तौफ़े के रूप में तुम्हें भेट दे रहा हूँ ये मेरी जिन्दगी का सबसे बड़ा खुशिका मौका है वैलेंटाइन डे के दिन ग्रीटिंग कार्ड और रोज देने वाली मेरी कैटेग्री नहीं है एक हिंदुस्तानी लड़का एक हिंदुस्तानी लड़की से अपने प्यार का इजहार बिलकुल इसी तरह से करता है मेरी जिन्दगी में जिस लड़की को मैंने पसंद किया है वो फर्स्ट एंड लास्ट लड़की तुम ही हो आज से तुम बस मेरी हो और मैं बस तुम्हारा मैं जानती हूँ तुम रामाचारी हो मेरा नाम है मार्गरेट मार्गरेट तुम्हारे माबापने तुम्हारा नाम कला, शीला, चंचला वगएरा कुछ भी नाम रखा होगा एस्टालोजी, निमरोलोजी के हिसाब से A, B, C, कुछ भी एड़ किया होगा लेकिन आज से इस रामाचारी के लिए तुम मार्गरेट हो कितने अच्छे डंग से प्रपोस किया है यार ना कर दे, इस नागराज से तेरा रिष्टा नहीं जमेगा एह, तेरा नाम क्या है? कस्तूरी तो फिर तो सुरना होगी? हाँ हाँ मेरी अच्छी बुरी आततों के बारे में इन दोने ने बहुत रिसर्च किया होगा आस-पास के लोगों से जानने के बाद ही लड़कियां ओके कहती हैं मेरे बारे में तुम्हें जरा सा भी डाउट हो ना तो इन चम्चियों से नहीं सिधे मुझ से पूछना है चलता हूँ आज के बाद फोन आता ही रहेगा 24 आर्स मोबाइल आन ही रहेगा रामचारी तुम कोलेज में आते हो एकनिंग कलास नहीं अटेंड करते क्योंकि मैं बिना क्लास के पास होता हूँ कहा नई जा रहे हो मुझे सप्राइज है यह सप्राइज क्या है अरे हम जाई रहे हैं खुदबखुद पता चल जाएगा क्या है ना मैं हमेशा भटकता रहता हूँ तो जिस सर्प्राइज से तुम मिलने वाली हो वो मुझे हमेशा रहा दिखाता है एक मिनिट में आता हूँ बस एक मिनिट में तो धीरे बूल भे सुन प्राइज है एक सर्प्राइज है तेरे लिए तु मेरी वाले को देखना चाहत यह ज्यादा नॉट किया न मिलाउंगा नहीं है से मत बोल यार अपने एक्साइप्रेंट रोक नहीं पारो मिलाना मिलाना चल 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 यह मार्गरेट यह है मेरा क्लोस फ्रेंड यही है मेरा सर्प्राइज यही है इसलोड और अरे यहार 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 मेरी बहन है भाह यहार सुझी तो फ्रेंड की बहन से दूसरा फ्रेंड प्यार कर बैठा और ये लड़की कौन है जाने बिना उसे टिप्स दे रहा था बहुत बड़ी गड़बड़ो गई इसलिए कहते हैं फ्रेंड को अपने घर बुला कर उसे खाना खिला कर अपनी बहन, काखी, चाजी और यहां तक की भावी से भी मिलवा दो अब ये गधा अगर रामाचारी को अपने घर ले जाता तो इतना कन्फुजन नहीं होता फुल बॉटल मेरी बैन से मेरा इंट्रोडेक्शन कर वाया उस पर एक नजर अखना कहने से पहले तुने उस पर तुनों ही नजर रख दिया अच्छी दोस्ती दिवाई दोस्त जो इसका साला बनेगा उससे तो चुलू भर पानी में डूबना पड़ेगा पुल अप्ने ही आथो से अपने अरे दत्तु तेरी भावी से अज मुझे मिलना यार समझ में या आता कौन से कलरад 나画ड पुलू लड़क्यों का कौन सा कलर पसंदा अ death अरे सुन यह लड़क्यों को जन्राली कौन सा कलर पसंदा अबर ऑरों के बारे में तो नहीं जानती पर मुझे औरेंज पसंद है औरेंज पहन कर जा औरेंज पहनू थेंक्यू यार यार दत्तू जो होना था हो गया ना कुछ बाद बोल यह मेरा पोस्टनल मैटर है इसकी क्या नोटंकी चल रही है यह गलती जान बुझके थोड़ी की है और जानकर हो या अंजाने में गलत तो गलती होता है भाई होने के नाते वह बिल्कुल सहीरी एक कर रहा है एक बार उसकी जगा खड़े रहकर सोच के देख समझ जाएगा देख तुझे टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है ओफिस में जाकर अपना एप्लिकेशन फिल अप करते हैं मैं बैंक जाकर तुरंट आता है जल्दी जाना रामचारी मेरी बाद रामचारी आज तुम क्लास अटेंड करने वाले हो एठी भाई भाई भास नमस्ते भाई पुद्विल जाए इंतंस बल्स असे अज़ अखान तुप रहा हूँ रामचारी तुम मुझसे ऐसे बिहेव कर रहे हो जैसे मुझे पहचानते ही नहीं मुझे अवोईड ही करना था तो कॉले जाने की क्या ज़र रहती एक दूसरे को चाहने के बाद ही हमें पता चला कि तुम दत्तु के फ्रेंड हो और मैं दत्तु की बहन हूँ इसमें हमारी क्या गलती है दोस्ती गैरों को अपना बनाने की ताकद रखती है लेकिन प्यार अपनों को भी पराया बना देता है तुम से पहले दत्तु मेरा फ्रेंड है फ्रेंड को हर्ट करके मुझे खुशी नहीं मिल सकती समझी दत्तु को मैं मनाओंगी क्या कहा वो लोफर रामाचारी तुझे पसंद है तुझे के किसी पागल कुते नहीं काटा है दत्तु के साथ जब उसकी फ्रेंड शिप देखती हूँ तो वैसे ही मेरा खून खौलता है अब उस पर तु उससे प्यार कर बैठी मा, रामचारी को बिना जाने उसे बुरा भला मत कहो वो क्या है ये मैं जानती हूँ ए दत्तु, सुना तुने ये रामचारी से प्यार कर बैठी है इससे पूछ इसका दिमाग खराब हो गया है क्या चाहे कुछ भी हो जाए, यह मुझे मन्जूर नहीं है, समझा दे इसे मुझे किसी से भी पर्मिशन नहीं लेनी है आपकी बेटी होने के नाते मेरा फर्स था, इसलिए बता दिया लाइफ पार्टनर सेलेक्ट करने के लिए decision making ability और common sense दो नहीं मुझे है शादी से पहले पापा भी irresponsible थे, आपने सुधारा ना कॉलेज के बाहर बढ़ा रहता था, उसे अंदर खिंच कर लाई हूँ रामचारी को चेंज करने के जिमिदारी मेरी है इंसानों के आदर सुधार सकते हैं, फितरत नहीं मा, रामचारी के साथ मैं सुखी रहूँगी, ऐसा मुझे विश्वास है आपको हम दोनों के बार में सुचने की जरुरत नहीं है दत्तु, मा रामचारी के बार में कुछ भी नहीं जानती इतनी सालों से तुम उसके साथ रहे हो, तब भी तुमने उसे पैचानने में गलती कर दी तुम्हें बता दूं कि एक लड़के के बिहेवियर से उसकी कैरेक्टर का अंदाजा लग जाता है और इस मामले में वो खरा सोना है जब से उसे पता चला है कि मैं तुम्हारी बहन हूँ, तब से वो मुझसे ठीक से बात भी नहीं करता तुम्हें हर्ट करके उसे मेरा साथ गमारा नहीं फ्रेंशिप के लिए वो लव को कुर्बान कर देगा उसके लिए तुम्हारी जगे यहाँ है, सब से उपर प्रेंट बनकर मैंने तुम्हारी बच्चा बच्चा नहीं, जीजा बोल याँ वाव, साले, जीजा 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 अबे साले, अब पुराना रिष्टा है रहे हैं तुम दोनों साला जीजा बन गए हैं, उस खुशी में मैं एको आ रहे हैं एय, यार एक पैक ज्यादा मार रहा हूँ यार, उसमी क्या है अब बात देर हो जुकी है जो प्यार में बाजी मारता है उसे टॉनिक और जो फेल होता है उसे नो टॉनिक है ना जीजाजी? मेरा साला हमेशा करेग रहता है मेरी इज़त है कि या जीजाजी, I love you I love your sister तूजो मुझे मिली जाना मुझे मिली खुशी जाना मैं हूँ थोड़ा सिली जाना और तू होटे चली जाना सोचा नहीं था, जाना नहीं था तुझे से होगा इतना प्यारा अब तो यारा, आलम है ऐसा तेरा गुनाय मुझे को करा You are my bonfire, baby You are my desire, baby You are my bonfire, baby You are my desire, baby तूजो मुझे मिली जाना मुझे मिली खुशी जाना मैं हुँ थोड़ा सिली जाना और तू होट चिली जाना नजाने कैसे प्यार हुआ खेल गया मैं इश्क का जुआ नजाने कैसे प्यार हुआ खेल गया मैं इश्क का जुआ हो गई कुबूर मेरी दुआ मिली जन्नत तूने ज़चुआ तूजे ही में सोचुआ तुझे ही में दूनू जिए तुझे जाने जो सौरी ज़ो तूछे मुझे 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 क्या हुआ 25 बाइब जाएब मरे दो अब यह थानी ना हो तुझे परेशानी मस्ती में दू सब की नानी शैता भी दै तुझे सलामी तुझे हमैने चाहा तुझे हमान कोया हा बेचैन होचाउ हभी बाइब दे हभी बाइब शो मुझे ना मिले यू आए यू आए क्यूति नोटी स्वीटी बेए बेए गुड मॉर्णिग गोआ जा रहे हूं जाना जरूरी है क्या? मैंने तुम्हें बताया था ना मेरी क्लोस फ्रेंड की शादी है मुझे जाना ही पड़ेगा सिर्फ तीन दिन के लिए जल्दी लोट कर आऊंगी तुम्हारी लिए सिर्फ तीन दिन है लेकिन मेरे लिए पूरे चार हजार तीन सो बीस मिनिट है फ्रेंड साथ में मैं बाद में मेसेज करती हूं सोच रही हूं अगर तुम साथ होते तो और मज़ा था मिसी रामाचारी एलाव यू दिव्या अज शादी तो मेरी है लेकिन देखा जाए तो मुझसे ज़्यादा तुम खुबसुरत लग रही हो लेकिन कुछ तो मिसिंग लग रहा है मू ठीक नहीं है यार बोर हो रही हूं ब्रेकफास्ट में सूजी सचीन के बिना क्रिकेट और ये रामाचारी के बिना मार्गरेट बोर ही तो होगी ना यह लड़कियों का ड्रेसिंग रूम है तुम क्या करें हो यहां किसी ही करिए पागल होगी क्या कोई नहीं है बेकार टेंशन दे रहे हैं सबको Hmm Ramachari oh no. Ramachari father cigarette即 earn 50 father cigarette smoking is injurious to health my child g-g God bless you my child दिमाग का दही हो गया है मुझे हर जगे बस वही दिख रहा है और पागलों की तरह बात भी कर रही हूँ कौर्टर पिला एक बंदर जैसी मेरी हालत हो गई है कितने सुकून से रह रही थी उससे दिल लगा बैठी बदा नहीं क्यों यह सौंग यहां वो रियल है या खयाल है रियाक्ट मत करना वरना फबलीक युजे पूरी मेंटल समझेगी इस्टरब मत करो गोगो अच्छा इतनी अकड कोई बात नहीं इस मिस्टर डिजारेबल को कोई भी मिल जाएगी एलो एक्स्क्यूज मी गर्ल्स एक मिनुट रुको एक मिनुट रुको क्या तुम सच में यहां आयो मेरे लिए तुम मुझे छोड़कर यहां रह सकती हो लेकिन मैं नहीं रह पाया मुझे यकीन ही नहीं हो रहा मैं तुम्हारे बिना एक पल भी नहीं रह सकती इसका एसास मुझे वह इसलिए तुम्हें रात को गाउं छोड़कर सीधा तुम्हारे पास आ गया यहां मेरे क्या करें यहां यह हमारी बॉर्रिंग स्कूल की फ्रेंज हैं यह मेरा फ्रेंड ड्रामाचारी फ्रेंड है अहां songs coping अबने ठीक सुना just friends हैn यह क्या hear just friends it says just friend! Just friend, इतनी बर कहने के क्या हो रह थी आ domestic तुम्ने जो कहा उसे में ईका में बर्ना यह हमें काले थी मतलब हमें मेन आठीक हमों नहीं हैं आरे मैनने तो युही कहा देखो, हम लोग lovers हैं, ये सभी लोग जानते हैं, बस ना वो लोग पूछें और ना हम लोग बता हैं, आजा हाँ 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 चीटिंग चीटिंग है ये, चीटिंग हाँ चीटिंग है तुमने तुमने देखा ना लबली कितनी खुश थी हर लड़की का सबसे बड़ा सपना होता है उसकी शादी, सालों तक वो उसी सपने को सजाती है खेंट, तुम बताओ, हमारी शादी के बारे में तुमने कुछ सोचा है आँ आँ मार्गरेट हम हर किसी की तरह बोरिंग शादी नहीं करेंगे टिफरेंट, टिफरेंट टाइब से करेंगे पहले तो हम हनीमून मनाएंगे उसके बाद एक स्वीट नियूज आएगी उसके बाद हम माता पिता बनेंगे उसका नामकरन करेंगे उसके बाद हमारे बच्चे का फर्स्ट यर बाद दे उसके बाद शादी और बाद में रिसेप्शन मतलब मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि हर बच्चे की एक तमन्ना होती है ना कि वो अपने माता पिता की शादी देखे हम बच्चे की खुशी को नहीं चीनेंगे नहीं मार्गरट बिल्कुल नहीं हमारे रिलेशन के बारे में हो या हमारी शादी के बारे में ऐसी बेहुदा बाते तुम कभी मत करना हमारी शादी स्पेशल तरीके से होनी चाहिए देखो तुम ये मत समझनो कि मैं पागल हो गई हूँ हमारी शादी के दिन हमारा स्वाकत करने के लिए मोर खड़ा रहेगा और मैं इंदर धनुश के उपर से चल कर आऊंगी चारों तरफ दिये होंगे मैं सबसे पहले अपना दाया पैर रखूंगी मार्गरेट वेड्स रामचारी इतने लंबे प्रोग्राम के बारे में पहले से पता होता तो मा कसम गोवा आता ही नहीं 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 रामचारी मैं तो मजा कर रहा था यह क्या है यह क्या है यह भाव प्रोग्राम शिरू हो गया चलिछ चलो इसे हैं मेरी लावली यू और वेर्ट फ्रेंड यह थैंक एव्रीवन फर अटेंडिंग मय डॉटर्टर वेडिंग हर पिता के लिए यह पल बहुत दर्दभरा होता है आप ही सोचिए मैं बेटी की शादी के लिए खुशी मनाओ या फिर वो मुझे छोड़कर दूर जा रही है इसके लिए दुखी हो जाओं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा पितर किसी भी माबाप के लिए बेटी कभी बोज नहीं होती मैं अपने जिगर का टुकड़ा अब तुम्हारे हवाले करता हूं अगर उससे कोई भूल हो ग सारी वो मैंने सूचा कोई रिसेप्शन का प्रोग्राम होगा सर आपने तो मुझे एमोशनल कर दिया आपने बिल्कुल सही कहा मुझे भी ऐसा हैसास हुआ जब से वो मेरी जिन्दगी में आई है सिर्फ सपने ही सपने है पूरी जिन्दगी उथल-पुथल हो गई है तो सि सिर्फ उसी की वज़ा से है उसकी पूरी जिन्दगी उसकी सारी खुशियां उसने मेरे हवाली कर दी हर पल बस उसी कही ख्याल रहे और डर भी लगता है कि कही गल्ती से उसे मैं खोना बेठ हूं उसकी आँखे उसके होट मैं जब भी देखता हूं तो सारी दुनिया भुल लेकिन उसे एक पल भी मिस किये बिना उसका ख्याल रखूंगा वो मेरी बनने के बाद उसे सीने से लगाने वाला पापा भी मैं हूं और हर पल प्यार देने वाली मा भी मैं हूं उसके हर पल हिवाज़त करूंगा यह वादा करता हूं I love you Margaret I love you Margaret I love you Margaret देखते मेरी सुबह से शाम हो, तेरे बिना यार मेरे जीना नहीं मुझे को ये कैसी पिता भी है, जो बागर मुझे को करे सार रिष्थे तोड़के, पास आजा दोड़के हाथ उसे अपने सजाऊंगा, दुलहन तुझे बनाऊंगा तोली में बिठाऊंगा, चांद के पार ले जाऊंगा चांद के लहरों में तिर संग मह जाऊं जाहत में तेरे दुनिया खूल जाऊं तोसे आज मैं लिख दू दिल पे नाम मेरा मेरी आखों पे शारों को सरा समझा रुके हाँ क्यूं आओं में मुझे भर लो तजी को देखते मेरी सुबह से शाम हो तेरे बिना यार मेरे जीन नहीं मुझे को रबदा रबदा दिल रुबा तू मेरी तू मेरी जाँ तू है मेरा रस्ता तू है मेरा जाँ छोड़ूगा मैं आसमा प्यार का चड़ा है घुमा मैं हुआ बेकाब जो तू ने मुझे को चुआ चल गया तेरा जातू मस्ती में दिल ये चुआ तू है जासा भवराब मौसूं करे निलेगी जहा जन्नक उस राह पर चलेगी तू चाहना तुन ओहरा अब है काम तेरा मेरी आखों के शारों को सरा समझो रुखे हो क्यूं वाहों में मुझे भर लो तुझी को देखते मेरी सुबह से शाम हो तेरे बिना यार मेरे जीना नहीं मुझे को ये कैसी पेताती है जो पागल मुझे को करे और तेरी बातों ने तेरी सासों ने कर दिया दिवाना आज मैं इतना खुशों की बता नहीं सकता मेरी बेटी गीता और हरी की शादी तय हो गई है ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात है पास क्लास अरे ये क्या कर रहे है आप बहारा चाहिए आपको इदर लाइए ये क्या बात हुई तू लड़के वाला है तो इस तरह मेरे पर जाड़ेगा मेरी बच्ची को मुझसे जादा खुश रखने वाले तेरे जैसे सास ससुर हरी जैसा पती मिला अब मुझे कोई चिंता नहीं मुझसे जादा खुश नसीब कौन होगा तुम बता बेटा तुम खुश तो हो ना अरे अंकल ये आप क्या कह रहे है पापा ज जीतने जितने खुश ही मिली है जल्द वर्ल्ड कप होने वाला है देखना है या नहीं देखना है पहले स्टेट्मेंट पढ़ना फिर साइन करना सुधा गुवा के फोटोस देखो कितने प्यारे हैं आप देखो लबली बहुत प्यारी लग रही है हाँ येलो शादी बहुत शांदार होई थी अरे सुधा मा सारी मैंने उसे मेसेज किया था कि मैं उसे बहुत मिस्स कर रही हूँ और वो बेवकुफ गो आ गया आप मान क्यों नहीं जाती मा जैसे आप सोचती है वैसा नहीं है वो मुझे बहुत चाहता है मा शुरुवात में सभी ऐसे ही होते हैं शादे के बाद वो अपना असले रूप दिखा दें कॉलेज में होते हैं तब हमें कुस समझ में नहीं आता क्योंकि माबाप पर डिपेंड रहते हैं उसके बाद जिन्दगी क्या है यह पता चलता है अरे मैं कह रहा हूंना सर अरे नहीं भाई देना ही पड़ेगा अरे सर लेकिन मैं गैरेंटी ले रहा हूं ना को साहाब बैठे में है हां मैं निकल चुकी हूं तुमका हो मार्गरिट मेरे दोस्ता एक लफड़ा हो गया तो उसमें उसके कोई गलती नहीं है बस उसके ओपर हां बोलो मार्गरिट लवली वेट कर रही है उसके हां लेंज के लिए जाना है कहां हो मार्गरिट पता नहीं क्यों सुबह से मेरी तभीयत खराब है मेरा कई जाने का मन नहीं कर रहा है तो आच्छा ओके अपना ख्याल रखना टेक एर ओके बाए ऑफ़ आचल मैच तकते ह बोलो मार्गरिट तुम्हारा घर रोड नंबर फाइब पर है ना तुम इस वक्त कहां पर हो तुम लंच पर क्यों नहीं गए अरे लंच में किसी और दिन चली जाओंगी उससे इंपर्टेंट है तुम्हारी हेल्थ बुखार अभी भी है टैब्रेट ली तुमने डॉक्टर के पास गई या नहीं बताओ मैंने तुमसे जूट बोला कि मेरी तबियात खराब हुई है मुझे बुखार हो गयरा कुछ नहीं था इंट्रेस्टिंग मैच चल रही थी मार्गरेट तुम्हारी खुशी के लिए मैंने सोचा कि ए खुश रकने के लिए कितनी मार जूट बोला है अरे मैंने कभी तुमसे जुट मार्गरेट प्लीज मेरी जब तु यहां कुछ नहीं कर पाया तो वहां जाके क्या करेगा मुझे प्रोमोशन मिला इसलिए जा रहा हूं काम का हूं इसलिए भेज रहे मुझे तो इस खुशी में एक छुड़ा सा पैग हो जाए क्या बात कर र मार्गरेट क्या हुआ मेरे फ्रेंड को अरजन्ट खून की जरूरत है इसलिए फोन करके बूला है चलो उसे कुछ नहीं होगा तुम फिक्र मत करो सर्व हाटबिट चेक किया है मैंने ऐसा लगता है कि आपने बहुत ज्यादा स्मोक किया है तो फिर तीन घंटे तक हम आपक कोई प्रॉबलम नहीं होगी प्रॉबलम अब उससे नहीं मुझे हो रही है तीन वक्स सिग्रेट ड्रिंक्स फ्रेंड्स भटकना मजा करना यही जिल्लेगी है क्या मुझे थोड़ी ना पता था कि मुझे तुम्हारे फ्रेंड के लिए खून देना पड़ेगा उसमें मेरी क्या गलती है तुम्हें कुछ नहीं पता यही तो प्रॉबलम है क्या हो आए तुम्हें? तुमने कोई फ्यूचर प्लानिंग की है क्या? आगी के लिए कोई सेविंग की है क्या? यह सिगरेट ड्रिंक्स में इन तीन चार सालों में कम से कम वन अन हाफ से टू लाक सो कंफर्म खर्च किये हैं. अगर वही पैसे सेफ किये होते, तो आज तुम्हारे पास एक नैनो कार तो होती ही, ये है, इसे कहते हैं प्लानिंग, तुम्हें नहीं टाइम की कीमत है और नहीं पैसों की तुम सिगरेट पीती हो गया, टाउनिक लेती हो गया, तो फिर तुम्हारे पास नैनो कार क्यों नहीं आई? ए, बेकर में क्यों परेशान हो रहा है, लव में ये सब चलता रहता है एक हफते से मैंने उसे बात नहीं किये यार, वो भी मुझसे मूँ फुला कर बैठी है कल उसका बिर्थडे है, उसने मुझसे कहा था कि इस बार का बिर्थडे हम अलग तरीके से मनाएंगे किसी भी तरह उसे मना कर खुश करना पड़ेगा रामाचारी रामाचारी देख तरे बापा को क्या हुआ जल्दी आकर देख हैरी ने लेंडर में लिखा है कि वह घर जोड़कर जा रहा हूँ चैद यही सत्मा यह सेंग अगर पाए कि वह सत्माचारी देख इंडरा कर भ्रादी देख है झाल झाल दिव्या, दिव्या, हुट्जा, हैपी बर्ड़्डे, मा, तु जल्दी से त्यार हो जा, हम मंदिर चलेंगे, जुट्छ, हम पाटी करनी है या फिर रामाचारी कहीं ले जा रहा है, सुधा, आजा बाइ चले चले रामाचारी मैं जानता हूँ तुम उसे बहुत नारास हूँ लेकिन मेरे घर की प्रॉब्लम खेर छोड़ो हैपी बर्थडे तु यु मार्करेट समझने की कोशिश करो आज तुम्हारा बर्थडे है तुम्हें खुश रहना मेरी सारी खुशियां परबात हो चुकी है अब कोई खुश नहीं बची है मार्करेट मैंने चान बुचकर नहीं किया पहले सुनो तो क्या हुआ है तुम्हारे पास हर बात का रीजन होता है ना हमेशा स्क्रीन पे तयार करके आते हो उस दिन तुम्हारा फेन पुलीस टेशन में था परसन तुम भीमार थे आज क्या भाना है तुम्हारी मम्मी की तब यह ठीक नहीं यह थे तुम्हारे पापा असपिटल में है क्यों बोलतीबंद हो गई लोग तुम्हारे बारे में एकदम सही कहते हैं मैं ही उन्हें गलत समझती रहे आज मेरा बर्दे है ये भी तुम्हें याद नहीं रहा तुम पर अगर मैंने और भरोसा किया तो सोचती हूँ क्या होगा लवर अक्सर एक दूसरे का ख्याल रखते हैं एक दूसरे के लिए वक्त निकालते हैं और जब दोनों का रिष्टा पक्का हो जाता है टेक इन फो ग्रांटेट है ना अज तुम्हारा जनम दिन है इसलिए मैं तुम्हारा दिल दुखनाना नहीं चाता तो तुम कुछ भी बखे जा रही हो मैंने तुम्हारा दिमाग खराब नहीं किया तुम ही मेरे पीछे लव लव करती हुई आई थी हर किसी का अपना एक संसार होता है लव होते ही सब कुछ बुला कर किसी लड़की का गुलाम नहीं बना जा सकता दोस्ती के माईने तुम्हें नहीं पता मैं सर्फ टाइम पास करने के लिए किसी से भी दोस्ती नहीं करता हूँ तो क्या मैं टाइम पास हूँ हर बग फोन करती हूँ मेसेज करती हूँ और फोन नहीं आया तो फिक्र नहीं हूं मतलब यह है कि मुझे उससे ज्यादा इंपोर्टन काम आया होगा आया होगा मम्मी पापा फ्रेंज के लिए तुम्हारे पास बहुत टाइम है लेकिन मेरे लिए नहीं है लड़कियां हमेशा प्लान करके ही आती है तुम्हें मुझसे कई ज्यादा तुम्हारी सिक्यूरिटी इंपोर्टन्ट है हर लड़की एक लड़की के बारे में सौ लोगों से पूझ कर उसका बैग्राउंड जानकर उसके बाद सोच समझकर उसे आई लव यू कहती है लेकिन पिना ही हम उसे आई लव यू कहे देते हैं यह होता है सच्चा प्यार हम लड़कों की यही तो गलती होती है फर्स्ट आफॉल तुम हो क्या चीज जो मैं तुम्हें हर वाज सफाई देता बैठू मैं कैसा हूं मैं एच्छी तरह से चानता हूं तुम्हें कैरेटर नहीं है अपने खुद के घर में ऐसे लड़के के साथ तो अपने पूरी जिन्दगी बरबात करना चाहती है बीच चौरा है पर बिना सोचे वो तेरी बेसत ही किया जा रहा है तो और क्या है तुम क्या जानो जिसकी खुद की इज़त नहीं वो मेरी बेटी से क्या प्यार क चल मेरे साथ दिव्या पापा मैं बच्पन से ही आप लोगों के लिए रामचारी से ज्यादा प्यारा रहा क्योंकि मैं मन लगा कर पढ़ता था मैं आपका हर कहा मानता था इसलिए आप मुझे ज्यादा इंपोर्टेंस देते थे मैंने इंजिनिरिंग किया है वो भी आपके कहने से नहीं मैं खुद चाता था इसलिए मैं पढ़लिक कर एक अच्छी नौकरी पाकर आप लोगों से हमेशा दूर रहना चाता था आपके दोस्त ने आपकी मदद की है तो वो कर्ज मैं उनकी लड़की से शादी करके क्यों च बेटा दिव्या दर्वाजा खोलो अगर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता तो तू क्यों खाना पिना छोड़कर बैठी है यह प्यार नहीं है बेवकुफी है जी बोली आउटी हाँ है री खर चोड़कर चला गया है नहीं दे सकता नहीं मम्मी को दूंगा और नहीं पापा को दूंगा मुझसे ही बात कीजिए मैं एक्जाम में पास हो जाओं या फेल हो जाओं इससे आपको क्या करना है आउटी मेरे माबाप को कैसे संभलना है या मैं अच्छी तरा से जानता हूं गुडबाए रामचारी बातों में जरा मिठास रखो अच्छे बुरे वक्त में ये अपने ही काम आएंगे अच्छे बुरे वक्त में भाग कर आते हैं, फ्रेंड्स रिष्टेदार तो बस पैसे वालों को कीमत देते हैं और फ्रेंड्स अपना बन कर फर्ज निभाते हैं नाश्ता हो गया हो तो इनको दवाई दे दो मुझे तुमसे कुछ बात करनी है I'm sorry Margaret, birthday day की दिन मैं तुमसे कुछ ज्यादा ही कह गया मैं बर्थडे भूला नहीं था, सच में मेरे पापा की तबियत खराब थी I'm so sorry, I'm so sorry, अब पापा की तबित कैसी है अब ठीक है, टेंशन में तुमसे कुछ तो होना था सो हो गया, अब हम पहले जैसे नहीं रह सकते कॉलेज खत्म हो गया है, हमारी प्राइयोरिटीज चेंज होने वाली है मेरी ममी तुम्हें अच्छा लड़का नहीं समझती, और ये तुम भी जानते हो वो हमारे प्यार को एक्सेप नहीं करती, मैंने प्राउमस किया था कि मैं तुम्हें चेंज करके दिखाऊंगी उन्होंने कभी मुझ पर हात नहीं उठाया था, तुम्हारी वज़े से मुझे बहुत बईज़ती उठानी पड़ी तुम्हें लेकर हर रोज हमारे घर में जगडा होता है, इस तरह से नहीं चलेगा, तुम्हें चेंज होना पड़ेगा मेरी खातिर, मा की खातिर, हमारे फ्यूचर की खातिर देखो रामचारी मैंने काजिन से बात की है वो अपनी कमपनी में तुम्हें जॉब दिलवा सकता है वो होता कौन है मुझे जॉब दिलाने वाला तुम तो ऐसे करियो जैसे मैं कोई आवा रहूँ देखो अगर तुम्हें मुझसे तकलिफ हो रही है तो तुम मेरे साथ छोड़ सकती हो दुनिया की खुशी के लिए मैं अपने आपको बदल नहीं सकता सिंगल रहो तो कहता है लवर नहीं है लवर है तो पूछते है शादी कब है ब्रेक अप हुआ तो भी पूछते है डिवोस हुआ तो भी पूछते है खुशी से रहेंगे तब भी बात करते है दुख में रहे तुम्हें मैं खो दूंगा इस डर से मुझे जैसा तुम कहती हो वैसा नाटक करना पड़ेगा और चेहरे पर नकले मुस्कान बनाए रखना पड़ेगा ऐसी जिन्दगी मुझे मन्जूर नहीं है अच्छा तुम्हारी मा के हिसाब से मुझे कैसे रहना चाहिए तुम्हारे बाप जैसा है जो तुम्हारी मा के सामने हमेशा नंदी बैल की तरह गर्दन हिलाता है मेरे पापा के बारे में कुछ भी जहने की तुम्हें जरुवरत नहीं है। आल राइट, तोबारा कभी अपनी सूरत नहीं दिखाऊंगी, मुझे खौने के बाद तुम्हें हैसास होगा, कि मेरी कीमत क्या है, तु क्या सोचती है, तेरे जाने के बाद मैं मर जाऊंगा, तेरे आने से पहले मैं खुशता, तेरे जाने के बाद भी खुशी रहूंगा, अब यह बकवास बन करो और यह से तफाओ चा, मर जाओ तब भी तुम मत आना, नहीं आओंगा चा, नहीं आओंगा चा, नहीं आओंगा चा, ओ, सौहरी बुलबुल, टच हो गया, ओहो, ब्रेक अप हो गया, तुम जैसी क्लासी लड़कियों को मेंटन करने की हैसियत उसमे चलो मेरे साथ, तुम्हें जननत दिखाता हो, तुम लोग उसे देख कर क्यों गबरा रहे हो, उसने अभी-भी कहा कि यह मर भी जाए तो वो नहीं आएगा, आज से यह अप उनकी प्रॉपर्टी है, हाँ, तेरा क्या फैस्दा है बेबी, फॉर्मलिटी के लिए ही पूछ तु ना बोली, तो भी, बल बल, अपना बना कर दो चुछ कि लगहाउन कि अ कि खर्क वे ऐंडती है अई nंत कि वजय起 already वदे हो खब कर दो अज हरु हरु बढ़ी आरे बढ़ी आरे बढ़ी ये यू! वस्मिट! वस्थाइवाई! एस में अचेंगे भी कर दो! प्रब्रब अजय खरूओां अजयाँ कि हा एक हो जई खरूपकाइवाँ अजयाँ व्रफ्रीव में अजयाँ व्रब्रब खरूपकाइश कि आख सब्लेग प्रफ्रेश झाल झाल इस तब क्या हो रहा है उसे प्यार करने का हक और छूने का हक इस राम अचारी को है और किसी को नए इसे पढ़ाय लिखाय से कोई मतलब नहीं बाविश्य तो पहले भिगार चुका है इसके लिए हो सकता है कि एक्जाम कोई बड़ी बात ना हो लेकिन जो दिन रात मेहनत करके पढ़ाय करते एक्जाम ही उनके लिए सब कुछ है बच्चों को पैदा करके सड़क पर छोड़ द पीता है शराब भी पीता है पढ़ता नहीं है खुसा नाट पर है लेकिन इसने आज तक ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे मेरा सर शर्म से जुग जाए और ऐसा करेगा भी नहीं ये पढ़ता नहीं था मेरे साथ बहस करता था इसलिए कई सालों से मैंने इसे बात नहीं किये लेकिन दूस्तों के गलती के सजा भी मैंने इसे दी है और अक्सर पढ़ने वाले और ना पढ़ने वाले बच्चों में भीधभाव किया जाता है और अक्सर पढ़ने वाले और ना पढ़ने वाले बच्चों में भीधभाव किया जाता है अगर हम जैसे लोग अपने ही बच्चों में भीधभाव करेंगे तो वो बच्ची अपना दुखड़ा किसे सुनाएंगे सर पढ़ने वाला बच्चा है और ना पढ़ने वाला बच्चा बुरा है यह सोचना हमारी सबसे बड़ी भूल है सर इसकी चोट मैंने खाईए सर आप नहीं समझेंगे इसने यहां हाथा पाई की एक्जाम में सबको डिस्टरब किया कुछ तो जरूर गलत हुआ होगा तभी इसने ऐसा किया फिर भी इसकी तरफ से आप सबसे मैं माफी मांगना रामचारे रामचारे मैं तेरा भाप हुना लेकिन मैं तुझे कुछ बच्पन में कभी मेला घुआने नहीं ले गया कभी तरह बाल कटवाने नहीं ले गया पेरेंट्स टीचर मीटिंग में मैंने कभी अटरण नहीं की फुल दे खुल दे कोले शनाय धरे किसी प्रोग्राम में नहीं गया मैं तुमारी मा कहती रहती है कि तुम बहुत अच्छा डाइज करते हो हां लेकिन मैंने कभी तुझे देखा ही दि अवेशा अपना मुह भेर लिया थहा हाह। है कि ऐसे गाडी रो ल्ट पाप चलिए पाप लेट हो गया का है पाप अबयाद मैंने तेरा कभी डांश नहीं दीखा तो एक दू स्टेप एक दोस्टेप दिखाना मुझे अभी देखा भाप भावब भाथ हो गये लेट हो रहा नाज करना, तुझे कभी देखा नहीं.. प्लीज प्लीज करना.. करना करना.. जल्दी, जल्दी है नहीं को देख रहे हैा तुझे.. है तेरा नाजरी करना.. करना के लाघ गभ्ल गभ्ल इरिफ बोग्तारotion pana Fris अरे बोुतру बोग्तारी रहाना लुतार लिप दोग्तार आले वाना आटे मैं बुकी जemosा कि एजी बाई साब का फोन आया है मैं कितनी बार जूट बोल चुकी हूं कि आप मोबाईल भोलकर शहर गए हैं अब मुझसे जूट बोला नहीं जाएगा बहुत हुआ आप ही उन्हें जवाब दीजिए अर發現 है क्या खृण अन्कल मैं रामाचारी बोल मैं ठीक हो या था आप पपाकर में और ना ने मैं उन्हें वहां लेकर आ देखने की हिम्मत मुझ में नहीं है, हरी के बारे में पता चला तो वो सहन नहीं कर पाएंगे, उनके हम पर बहुत अहसान है, मैं उनके साथ ये नाइसाफी नहीं कर सकता, नहीं, अगर उन्हें कुछ हो गया, तो मैं खुद को मात नहीं कर पाँगा, फिर कब तक ऐसे चुप कुछ नहीं होगा, उनसे जाकर बात करते हैं, अगरे तो मेड़ी ना चाहिए अपी बढ़्या देने दर्वारीट कितनी ताजब की बात है रामाचारी को लेकर आज तुम मेरे घर में आये हो क्यों पापा के साथ सुला हो गए क्या तुम इस बच्चे को ठीक से समझ नहीं पाये थे थुड़ी जबान कड़क है लेकिन दिल का हीरा है मेरा बेटा केता ज़रा कॉफी तो लेकर आओ भाई साब मैं कॉफी बना कर ला दिए अच्छा ये बता तुझे क्या हुआ है मेरा फोन नहीं उठा रहा था बात नहीं कर रहा था आज कल बहुत बेजी है क्या मैं दुर्ग गया था अपने सारे पुराने दोस्त मिले साब को दावत दी है साबने बेटी की शादी में आने का वादा किया है मुझसे और एक तु है कि खामोश बैठा हुआ है कोई तैयारी नहीं पता है ना भाई शादी की तारिक नस्दी का रही है भाई साब आपकी बेटी मेरी बेटी की तरह है और मैं हमेशा उसके खुशी चाहता हूँ देख मेरी बच्ची कहां खुश रहेगी मैं जानता हूँ यही सोचकर उसे तेरे घर की दुलहन बना रहा हूँ आप ठीक करें बिल्कुल ठीक करें आपको टेंशन लेने के कोई ज़रूत नहीं है टेंशन ना लूँ क्या मतलब है तेरा मेरा लड़का हरी वो सही नहीं है उस पर भरोसा करके मैंने बहुत बड़ी भूल की है है यह क्या क्या रहा है तू हरी को यह रिष्टा मंजूर नहीं वो घर छोड़ के चला गया बाई साब आपको टेंशन लेने की ज़रूत नहीं है आप बिलकुल फिकर मत कीजिए गीता के लिए अच्छा लड़का ढूड़नेंगे अगर आपको मंजूर हो तो मेरा बेटा रामाचारी इस घर का दामाद बन सकता है रामाचारी एक बहुत अच्छा लड़का है यह खरास होना है ऐसे आप भी कहते थे थे ना रामाचारी बिलकुल सही रहेगा इस मुसीवत से हमें अब यही बचा सकता है भाई साब भाई साब मैं परिशान था कि आपको दीवी जबान में कैसे रख पाऊंगा इसी डर से मैं आपका फोन में नहीं उठा पा रहा था पर अब मुझे ज़रा भी डर नहीं है भाई साब मेरा बेटा रामाचारी है ना मैं खुश रहूंगा आप भी खुश रहेंगे हमारी बेटी गीता भी खुश रहेंगी इसकी मेहरबानी से हम सब खुश रहेंगे भाई साब मान जाइए ना भाई साब इंकार मत करना मैं हाँ जोड़ता हूँ मना मत करना अपनी बच्ची को बहुत बढ़ा लिखा तौलत मन लड़का तेने से कहीं ज्यादा अच्छा एक अच्छे संसकार वाला बड़ो की इज़त करने वाला अच्छा लड़का दे रहा हूँ इस बात के मुझे बहुत खुशी है हलो दिव्या तुम्हारे लिए गुड न्यूज है रामचारी की शादी उसकी किसी रिष्टिदार की लड़की से हो रही है अच्छा है तेरी तो जान बच गई उसी अगर तुमसे प्यार होता तो क्या वो ऐसा करता इससे उसने ये साबित कर दिया कि वो एक नमर का लोफर है डिविया? घलो, डिविया? हलो? मा मा क्या है दिव्या मा मुझ में जीने की कोई इच्छा नहीं बची मैं मरना चाहती हूँ यह क्या कह रही हो मैंने जहर पी लिया है मा मेरा प्यार मुझे नहीं मिला मैं जीना चाहती मा अशोक कैसी है वो वो अभी मारी नहीं है वो जिन्दा है या नहीं यह देखने आया है तु आखिर अपने अपको समझता क्या है हां तुझे किसने हग दिया मेरी बेटी के साथ खिलवाड करने का अब तो तुझे शांती मिल गई होगी हां चलब निकल जा यहां से मुझे उसे मिलना है वो यहां अंदर है इस लूफर का साथ देकर तो अपने बेहन के जिदेगी बरबाद करना चाहता है बात को समझो माँ अगर दिव्या को कुछ हो गया तो इसका सिम्मेदार तू होगा माँ काम डाउन जी चाड़ मुझे मार्गरेट मेरा नाम दिव्या है इतना बड़ा कदम उठाने से पहले तुम्हें मेरी याद नहीं आई जैसे तुम्हें मेरी बड़ी याद आई सिंदा हूँ या मर गई हूँ ये देखने आये हो या फिर अपनी शादी का इंविटेशन कार्ड देने आये हो कि हमें मिले बहुत दिन हो गए फिर भी मेरे दिल में ज़रा सा भी प्यार कम नहीं हुआ हर एक पल तुम्हारी यादों में तड़प कर बिताया है सोचा था तुम भी तड़प रहे होंगे पर वो मेरी भूल थी तुम्हारे बगेर में अपनी जिन्दे की इमाजन भी नहीं कर सकती तुम्हारे बिना में नहीं जी सकती तो मैंने मरने का फैसला किया लेकिन उसके बाद सोचा कि तुम मेरे बिना जी सकते हो तो फिर मेरी चान कवाने का कोई मतलब नहीं नहीं अब मैं नहीं मरूंगी मैं जीऊंगी और खोश रहूंगी मारगरेट मेरी मजबूरी क्या है जरा समझने की कोश मुझे मच हुआ किन आती है मुझे खुछ शादी करने जा रहे हो और मेरे सामें नाटक कर रहे हो थांक्स अब मैं समझी तुम्हारे दिल में मेरे लिए क्या जगय है उस दिन तुमने सही कहा था मेरे बिना तुम आराम से जिलोगे पहले भी बिंदास था और आगे भी ऐसा ही रहूँगा जाओ, बिंदास जीओ मारगरेट प्लीज जाओ मारगरेट मेरी बात तो सुन मैं कब से तुझे फोन करहा हूँ, तू फोन क्यो नहीं उठा रहा है यह देख कैसा लग रहा हूँ हाँ यह मेरी शादी का जोड़ा है, शादी के बादी से दूसरी बहुंद है, आज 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 आज, सल्दिया, क्या हूँ देख बेटा, आज का दिन बहुत शुभ है, तो भाई साब ने कहा कि आज के दिन मंगनी के रस्म पूरी कर लेते हैं, देख, बड़े भाई साब आज बहुत खोश हैं, तो जानता है न, वो मेरे कलौते दोस्त हैं, हाँ, आजा, ये क्या है बेटा, सुबह सुभे कहा चले ग बैच, फिक्स, बैठी जजमान बैठी है, तुम भी बैठो, शंकर और गिर्जा जी के सपुत्र रामाचारी जी का वेंकटेश जी और स्वर्गिय सुष्मा जी की पुत्री गीता के साथ मंगनी का रस्म संपन्न हो रहा है, दिनांक 18 नुवंबर 2014 के दिन चित्र दुर्ग म दोनों परिवार ने ये शुब विवा करवाने का निश्य किया है, ये शादी मुझे मनजूर नहीं, मैं किसी और लड़के से प्यार करती हूँ, ये बात मैं आपकी भाईया को भी पताना चाहते थी लेकिन, अरे तुम पागल हो गई हो क्या, इस बारे में तुम्हें अपने पापा से कहे देना चाहिए था, बहुत बार कोशिश की लेकिन नाकाम्याब रही, ये बात आप भी जानते हैं, पापा को दो बार हार्ट अट अचे बला रहा है, उसे ये भी नहीं पता कि मेरी शादी यहां तैय हो चुकी है, ऐसे हालात में क्या को और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, भगवान के लिए आप किसी तरह ये शादी रोग दीजिए, और मुझे बचा लीजिए, प्लीज, बहुत जल्दी बता दिया, मैं ये शादी नहीं रोख सकता, सुनो, हम मैं सो कोई कुछ नहीं रह पाएगा, ये सही है आँटी, मुझे मैनेजर के पोस्ट के लिए प्रमूट कर दिया है, अमेरिका में पोस्टिंग होई है, ओ ये बात है, कॉंग्रेट साकाश, थैंक्स, आँटी, क्या मैं दिव्या से मिल सकता हूँ या उसकी फोटो कोई मंगल सुतर पहनाना है, रुको अभी बु जिंदीगी में क्या हो रहा है, मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा, मम्मी ने दिव्या की शादी एक लड़के से फिक्स कर दी, और उसने हाँ भी कर दी है, बढ़ी तेरे जिद की वज़arta से, जिस दिन तेरी शादी हो रही है, उस दिन उसे भी शादी करनी है, वो भी प्यारे ये ले इसे पीकर तु सब कुछ भूल जाएगा पीकर प्रॉब्लम कुछ देर के लिए भूल जाओंगा लेकिन सॉल्व नहीं होगा सिगरेट और ड्रिंक छोड़ने के लिए कहा मेरे हेल्थ के लिए प्लानिंग करके सेव करने को कहा फ्यूचर सिक्यार करने के लिए चेंज होने के लिए कहा ताकि मेरा ही भला हो सके उसने मुझे बहुत कुछ सिखाने की कोशिश की लेकिन मैंने उसकी जरासी भी कद्र नहीं की यह अपनी बात क्यों नहीं समझ रहा है यार अगर इसका प्यार सचा है ना तो वो इश्वर इन्हें मिलाएगा याद रखना याद बैटे को डारेक्ट दरी बेज दे नमस्ति सैर आई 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 सर विलकल विलकल क्या बात है बात बनेगी कुछ कहां आपने कुछ नहीं सर आप बैठ जाए और कितना बैठेंगे सुनिये सर मेरी बेटी की शादी फिक्स हो गई अठारा तारीख को है मैं भाग दोर तो नहीं कर सकता समझ रहा हूं शादी की तारीख बहुत करीब आ गई है इसलिए मैं चाहता हूं आप मेरी बेटी की शादी परसनली हैं लड़का लड़की की डिटेल्स एडवांस सब इस हैंडल अपने है किसी तरह की कुई कमी ना होने अध्वांस की इतनी जल्दी नहीं थी फिर भी कोई बात नहीं रहने दीजिए अब नहीं चाहिए नमस्ते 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 ठीक है क्या कहा आपका घर भी चितरतुरुक में ही है जी बिलकुल जेट मैडम अठारा तारीख को ये लीजे इसमें शादी के सारी डिटेल्स है शादी ग्रेंड तरीके से हो ये आपकी जिम्यदार है देखियेगा कोई भी कमीना रहे जरूर सारा काम अच्छे तरीके से होना चाहिए टाइम बहुत कम है ये रहा एडवांस चाहिए इंतजाम हो जाएगा मैडम मैं चलती हूँ नमस्ते यह क्या माजरा इनकी शादी में जिर्ग में है, उनकी शादी में चितरोदर्ग में है, यह भी 18 तारिक हो है, वह भी 18 तारिक हो है, यह कोइंस इदेंस है यका कहानी में कोई नया ट्विस्ट है adhere जो भी बॉभ्व से मज़े क्या-बोफ बोबॉभ्फाइल हो अर्या नरेृच्छ गिंह गिर गेंगी मजहां कि यह है परफेक्ट जोडिए यह ले इसे इस फाल कर दीजा यह मन चला खोड़ा घ्ल से तेरा गेम स्टार्ट पहुंच गहें लगता है आई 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 आए आप लोग आगे मैं आपका ही वेट कर रहा था वो यहां क्यों आया है मुझे नहीं बता सर वो क्या है ना कि इनकी विशादी उसी दिन है तो इसलिए इन्होंने कि इनका सारा अरेजमेंट मैं ही करूँ परसनली हैंडेल करूँ इसलिए दोनों की पर्चेजिंग मैं एक साथी मुझे इनके साच शॉपिंग करना मंजूर नहीं है मैं कॉंट्राक कैंसल करती हूं चलो मा हम किसी से रेरकर क्यों जाए आप फिक्र मत कीजिए वो चाहिए कु इसके शकल से लगता है कि यह बहुत कंफ्यूस्ट है शर्मिला लड़का है एक्स्क्यूज में आप यहां के बठेंगे वो क्यों नहीं आपका हीरो ना आप यह क्या हो रहा है लड़का यहां नहीं बैठना चाहता लड़की भी यहां नहीं बैठना चाहती आज भी इतनी संस्कार है सुपर जोड़ी है वह ला अच्यू करियो ना शरी नेवी भी ठीक है यहां दास नाइस मैं बस अभी यहां ठीक है भूफ ट्राय करने क्या है इसी तरह सभी पाटी पूरी जिम्मेदारी मुझ पर ही डाल देते हैं मेरा कमिशन दूं पठापट गिन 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 कर अपनी जगा चुका देना ओके मंचला घुड़ा जी मैं ट्रायल रूम में जा रहा हूं यहां सब संभाल देना मार्गरेट प्लीज मार्गरेट समझने की कोशिश करो ठीक शंकर ठीक इसमें मेरी कोई गलती नहीं है मार्गरेट बहुत अच्छी बात है मैं तुम्हे धोका देकर दूसरी लड़की से शादी कर रहा हूं ट्रायल रूम वाए है यह रामाचारी यह पब्लिक प्लेस है चारो तरफ पहचान वालो की भीड है थोड़ा सबर रखो हाँ वो अंकल मैं यहाँ यह रेस्टरूम में हम लोग सारी सेक्शन में जा रहे हैं तु भी वहाँ आजा भाई साब इन्हें हुली मुन पर कहां बेज़े हैं हाँ इस नाइस हाँ छोड़ो मेरा अच्छी अपते भर से लाश रम कुछ है की नहीं थो क्या मेरी किस्मत है उसका फूम भी नहीं लग रहा है एक मिनट रुको इतनी स्पीर्ट चे क्यों जा रहे हो 24 करेट गोल्ड होते वे इस उमा गोल्ड के पिछे क्यों भाग रहे हो तिल की प्यास को कूल करने के लिए नारियल पानी मंगाओ क्या टाइम भहुत कम है करना है जोरा बहुत तेज है अपनी शादी की बीच में दूसरे के साथ वर्काउट करने की सोच रहा है रहे बाप्र जरह वह वाली दिखाई यह हां मतलब टॉर्ची है कमपटेबल तो फील कर रहे हैं ना सर्क है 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 हलो तुम रॉक प्लेस में क्यों बढ़ गया हो या या ओके पेचाना इसे बहुत अच्छा बैट्समन है वाव मा यह देखो यह वाली वाव सुपर्ब है यह तुझे पसंद आ गई सुनिए इससे प्लीज पैक कर दो सौरी मैडम जी यह इन्होंने ले ली है कोई बात नहीं दे दीजी इने यह लिली जी मैडम ऐसे चीप यह देखाओ जी सर यह देखाओ सुनो उससे कौशली साड़ी दिखाओ मुझे यह लो मैडम कांजी वरम है गोल्ड बोर्डर वाली आपको बहुत पसंद आएगी सिर्फ बोर्डर ही गोल्ड का नहीं फूरी साड़ी गोल्ड की चाहिए दिखा जल्दी दिखा अभी देख इस शादी में यह साड़ी बहुत अच्छी है इसकी कीमत क्या होगी हिस्से मत पूछे सर्फ यह जानना है कि बॉस को साड़ी पसंद है कि नहीं जारा बताईए पसंद है मेरी वहू के लिए एक लाग के साड़ी पैक करो जल्दी हाँ जी सर सुनो तुम्हारी शॉप की सब से कॉस्तली साड़ी दिखाओ जीस दुकान के सबसे चॉस्तली साड़ी है एक लाग रुपे की है उपर से लिमिटेड एडिशन इसका दो लाग रुपे आलो और पैक करो सब पैक करो भाई पैक करो आपके यहां शॉपिंगर के अच्छा लगा चाहता हूँ तुम्हें पते की बात बताता हूं सुनोगे बोलो तुम्हारी शादी के बाद तेवहारों में भी अपनी घर वाली को माय का मत भेजना वो क्यों तुम्हारी सासुमा फिफ्टी- का लफडा मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा यह औरत लोगों का लॉजिक हमारी समझ से बाहर है क्यों सर इतना पैसा खर्च करके साड़ी खरीटकियों से पहन कर शादी में आती है कितना कीमती है क्यों ना हो पर्स्ट नाइट में पती तो उसे हटाई है बिलकुल स यह बहुत अच्छा है इसे ही पैक करवाऊंगी मैं आकाश क्या कैसी लग रही हूं इस बीटिफुल बहुत अच्छी लग रही हूं लेट में टेक पिक्चर अफ यह के इस सो नाइस तुम भी आजाओ साथ में कुछ वाते हैं आप हमारी एक फोटो लेंगे प्लीज थैंक स्माइल प्लीज प्लीज अब सॉर्य वन सेकंड अगे यह नेकलस तुम पर बहुत ही अच्छा लग रहा है हूं तुम हमेशा उल्टा ही सोचती हो जरा मेरी जगा खड़े होकर सोच कर देखो जान जाओगी अच्छी नहीं थी इसलिए मने डिलीट कर दी कम विल टेक सेल्फी स्माइल आप सही कह रहे हैं जी सार आप ज़रा मेरे दामाद को बुला देंगे ब्रेसलेट का पैटरन स्लेट करना ओके अब ही बुला कर लाता हूं नहीं इस से अच्छी तो वह वाली है इस तरह चल आपके दमाद को मैं लेकर आ गया है जल्दी से करवा लीजे इन्हें और भी काम निप्टाना ऐसी लिए आकाश तुम्हें अकल है की नहीं तुम इसके साथ मिलकर हमारे साथ खेल खेल रहे हो मेरी बेटी के हजबन का नाम है आकाश इससे मेरी लड़की का कोई लेना देना नहीं है नेक्स टाइम अगर तुमने हमारे साथ ऐसी बत्तम इजी की तो मैं उसी वह कॉंट्राक कैंसल कर दूंगी समझ गया दाल मैं नहीं पुरा दाल काला है मैंने तुम्हें कंफ्यूज नहीं किया तुम पहले से ही कंफ्यूज थे बहतर होगा दुबारा रिपीट मत क करना सिच्वेशन बहुत ही क्रिटीकल हो गई है मेरी तो हलाट टाइट हो गई है तुम भी लापेटे में आ जाओगे है और यह दूर्ए थे लुक समझते क्या है कैसे बोर दोने कुगे नोट अट रॉब पाटनी जोफर निखल रहने दो दिप्या सेन क्रियेट हो जाएगा हमें क्या करना है छोड़ दो ना उन्हें हमें क्या करना है मतलब ऐसा मेरे साथ होता तो आई नू बट हुआ तो नहीं ना किसी और का तुपट्टा लिया भाई तो इसको इतनी मिर्ची क्यों लग रही है एगरो इसके पच्ड़ में मत पड़ो गरव में जास किया है वादर की देखते है कितनी केरव है अरे हम शॉप इसका चुली उड़ा है तो तेरे को प्राब्लम क्या अब देखता है तुझे कान बचाता है अब देखता है तुझे कान बचाता है तुझे को बलाओंगा इससे तू आओ हाँ हंड्रेट पर नहीं वन नॉट टू को फोन करो है तुझे जो पंच बड़ा है उसका इलाज फिरंगे मेडिसेन से नहीं होगा तेरा इलाज अब जानवरों का डॉक्टर ही कर सकता है समझा क्या समझा किना है नसे जकड गई है मोड़ना नहीं बहुत दुखेगा हुआ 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 है शंकर एक दो रण नहीं लेता सिर्फ बाउंडरी और सिक्सर ही मारता है अब अब डर्मत भागेवान बच्पन से ही कभी इसके नाग तोड़ी कभी उसका हाथ तोड़ा ये कमडेंट तो आती रही है ना तो आज उसका जलबा लाइफ देखते हैं एक महिना आराम करना चीप और्स्ट लड़कियों के इजद करना से एक उन्हें सम्मान दें अब अपनी बीवी को भी छूने से पहले तो दस बास सूचेगा साले है है थैंक्स गुंडो को अच्छे सबत सखाया है कोई बात नहीं यह तो मेरा फर्स था मैं नैचुरली ऐसा ही हूँ इसलिए मैंने किसी से पहले ही कहा था कि मुझे एंटी सिपेटरी बेल दिलवा दो लेकिन आप तक नहीं दिलवाई मुझे चेल से चुटने के काम आईगी न मैं भी वैसा ही हूँ अगर किसी ना हेल्प की है तो उसे ट्रीट देना तो बनता है आपकी वज़ा से मेरी फ्याउन से सेफ है तो क्यों ना हम सब साथ में डिनर पर चलें प्लीज इस मैं हमबल रिक्वेस्ट नहीं आ सकता देखे नामत बोलगी प्लीज नहीं नहीं वो जरूर आएगा वो इतना रिक्वेस्ट करें तो तुम्हें जाना चाहिए ना बिटा रामाचारी के साथ तुम भी जा बेटा दोनों की शादी एक ही दिन है इसलिए अच्छे दोस्त बन जाओगे ओके आल सी यू दन सुबह से ये लंज किया जा रहा है आखिर मैंसे डिनर पे भी बुला दिया अंड्रेट परसंट ये दोड़ती विकार पंचर होगी सो नाइस ऑसम दोनों की शादी एक साथ हो रही है वो भी एक ही गाव में वाडर कोइंसिडन्स या पेकार कोइंसिडन्स हाई रे मेरी किसमत मवाली के साथ शादी हो रही है तो पहले क्या ओडर करें सम ड्रिंक्स? आकाश मैं ड्रिंक्स नहीं पी सकता तुम चाहो तो ले लो क्यों? अज ड्राइडे है क्या? लेकिन अगर ड्रिंक्स लेना ही है तो हम पहले अपने फ्रेंड्स को फोन करके Confirm कर लेते हैं कि कहीं किसे कर एक्सिडेंट तो नहीं हो गया ना वाट? नए इनके सागर एक्सिडेंट हो गया तो उनका प्वोन आ सकता है कि उन्हें वहाँ से pick-up कर लो या help करो तब आपको दोनेट करने की जड़ोत पड़ सकती है हम एलकोल लोंगे तो हमारा ब्लट उनके काम नहीं याएगा नाकश सो नहीं ड्रिंक करेंगे और नहीं स्मोक कम ओन रामाशारी कोई आधिरात को में फोन करके ब्लट मंगे का यह सूच कर हम ड्रिंक ना करें तुमको यह सिली लग रहा है लेकिन मुझे रेट चिल का एफेक्ट लग रहा है बॉस यार अगर इतना सीरियस मैटर है तो ना हमने ड्रिंक किया है और नहीं स्मोक किया है ऐसा जूट बोल देने का प्राबलम सॉल प्राबलम वहाँ से शुरू होती है आगाश जूट बोलने से एक छोट असा जूट बड़ा काटा बनकर हमारे कलेज एक को चीर देता है आगाश लड़कियों से जूट बोलना ही वेलकुल गलत है इन केस अगर बोल भी दिया तो उसे मान लेना उससे भी बड़ी गलती है ओके ओके तो फिर रोजी रोटी का क्या नातिंग मच अ शर्मा क्यों है वाकाश बताओ ना हमारी शादी के बाद यू एसे सेटल होने वाले हैं अगर आपको लाइफ में थोड़ा भी खूश नेना है तो मेरे पॉसनल एक्सपरियेंस की हिसाब से मैं टीप देता हूँ उसे फॉलो करो बहुत सुकुन मिलेगा सबसे पहली बात चाहे लाइफ में कितनी भी पड़ी प्रप्लम है इनका बर्थेडे मत भूलना दूसरी बात इनके फैमिली का गेट टूगेदर हो या शॉपिंग के लिए बुलाया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ हो ये कभी भी मत कहना तीसरी बार तिविया क्या हुआ है सम वाटर ये हिंच की पानी से तो दूर नहीं होने बूलाया किस का फोने बॉस सॉरी बॉस सॉरी बॉस इंटे तो उटा लो ये तुम क्या खारी हो वाश्रूम उधर है उधर है मार्गरेट मैं तुम्हें हर्ट करने के लिए सारी बाते नहीं बोल रहा हूँ बलकि मैं तुम्हें इस बात का ऐसास दे ला रहा हूँ कि मैंने कोई भी गलती नहीं की मैं चाता हूँ कि तुम मुझे समझने की कोशिश करो सच्चाई क्या है ये बात मैंने तुम्हें कई बार बताने की कोशिश की मार्गरेट लेकिन मैं जब भी तुम्हारे सामने आया तो तुम्हें अपना मूँ ही फेर लिया तो मैं तुम्हें कैसे बताता मार्गरेट देखो, मेरी शादी तो नहीं होने वली है, Margaret और नहीं अभी मुझे में पापा से ना कहने की हिम्मत है मुझे बस थोड़ा सा टाइम दे दो, Margaret मेरे पापा ने जो वदा किया है, उससे उन्हें मुझे बचाना है मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, Margaret ये तुम भी चानती हो, भगवान के लिए अपनी जिट छोड़ दो, एक छोटी सी भूल को उम्र भर के सजा मत बना हो, प्लीज, Margaret, I love you, Margaret Yes, sir, okay sir, divya, are you okay now? Sorry, it was an important call, so, it's okay Sir, the rest of the money, what are you talking about? When was the bill? Payment, sir, रमाचारी, this is not fair, I was telling you, I was having a treat अधिए नहीं आकश्ट वो मेरी भाली को मेरी पैसे खर्च करणे का शौक है हम् thank you, nice meeting you, thank you once again thank you so much same here bye दिव्या, shall we go? bye व्यासे हो प्यारे? क्या बात रवाचारी, लव हो गाया तब से दिखाई नहीं ते रहे अरे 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 किसी ने नाग राज कहा था तुमें लेकिन नहीं तुम दो सिर के नाग राज हो सोचा था तुम मेरे साथी नाटक करते हो कानून में कोई ऐसी धारा नहीं जिससे तुम पर केस कर सकूँ बाप के सामने हाँ कर दिया और दिल में मैं रहती हूँ काना दो सिर का नाग राज है तुमने गलती की इसलिए तुमने मुझसे सोरी कहा कितनी भी नाक रगर लो पर मैं तुम्हें माफ नहीं करूँगी मुझसे प्यार करने की तुम्हारी ओकात नहीं है तुमने पी रखी है यस अगर लड़किया धोका देती है तो तुम लोग लव फेलियर कहकर पी सकते हो हमें बुरा भला कह सकते हो अगर लड़के ने धोका दिया तो लड़किया भी नहीं सकती तुम्हें भला बुरा नहीं गया सकती लड़कों की जाती ऐसी है लड़किया जब पास होती है लड़कों कोन की गदर नहीं होती और जब दूर जाती है तो उन्हें पाने की कोशिश करते है हमें क्या end of season का सेल समझा है कि तुम्हारे कहने पर आ जाए अब मेरी जिंदेगी तुम्हारी तरह होगी विस्की होगी, ब्रैंडी होगी, रम होगा जो पैसा नहीं होगा तो कंट्री भी चलेगा किसी भी बार में यरली खाता खुलवा लोंगी टेली पीकर फुटपाथ पर पड़ी रहूंगी वैसे तो सारे अटो ड्राइवर्स तुम्हारे फ्रेंड्स है ना कह देना तो सेफली मुझे घर पहुचाए देंगे अगर तुम्हारे अंदर शर्म और इंसानियत बची है और तुम मेरी जरा सी भी फिक्र करते हो आपाई लो आपाई लो भी तुम्हारे ना ए गुरूण ताम पश्चाइब ना पाई आपाई पृम्हारे अचीढ़ करते है प्रेंग आपाई जस्टे आपके तुम्हारे मैं के एंड्यते दियों परस्टनुम्हारे बच्णुम्हारे जाकर पंडी ची को दे दो मैं भी आती है बिल्कुल हमारे जमाने में क्या शादिया होती थी है ना यहां बैट कर सोच क्या रहा है जाकर रेडी क्यों नहीं होता हाँ हाँ हाड़ अब बबुल हाँ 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 जिन्दा हो या मर गई हो यह देखने के लिए हाँ हो यह शादी मुझे मन्जूर नहीं कहने के बाबजू तुम उससे शादी कर रहे हो जड़ा रुको रुको तुम अपने दोस्तों की सामने मेरा मजग उड़ाना चाहते हो उपर वाला कभी तुम्हें इसके लिए माफ नहीं करेगा मैं तुम्हारे साथ घर बसाना नहीं चाहती मैं सिफ वर्हान को चाहते हो और बस करो बाबा तुम मुझे चोड़के कहां चले गए थे बताओ मैं तुम्हें कहां डूंड़ती और बाबा को सच्चाई भी नहीं बता सकती थी जीना नारक बन गया था मेरा और उपर से इसका जुल्म गीता यहीं मुझे आल आया है मैं जहां था वहां खाना मिलना भी मुश्किल था तो फिर मोबाइल के नेटवर्क कहां से मिलता रामाचारी ने मेरे प्रजेक्ट का डीटेल्स पता लगाया और मुझे ट्रेस आउट करके अपने फ्रेंड के थ्रू यहां ले आया कोई चाहरा नहीं है पर तुम्हारे पापा पापा वो सॉरी तो इतना वड़ा कभ हो गया बेटा पापा मैंने आज तक कभी आपकी बात नहीं मानी और नहीं आपको खुश रख सका लेकिन जब आज आप मुझे से खुश है यह जानने के बात आपकी खुशी को छीनना नहीं चाहता था मैं सॉरी पापा पापा यह यह तो लो अंकर मुझे बहुत डर लग रहा है अंकर समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करो अंकर पापा को तुम बिल्कुल फिकर मत करो बेटा रामाचारी बात करेंगा दिव्या अभी भी वक्त है सोच कर देख रामाचारी ही तेरे ले करेक्ट है प्लीज ऐसा मत कर यार दिव्या रामाचारी ही तेरे ले सही है यार जिच छोड़दे वदना पच्टाएगी तु बहुत बदल गई है सोच कर देख बदली मैं नहीं तू है बात को समझेंगा तू कहेगा तो भी हाट टेक आएगा मैं कहुंगा तो भी हाट टेक आएगा मुस्लिम लड़का है ना समझे आरा क्या करें रामाचारी कोई टाणिक वणिक है या क्या नहीं दो-तिन पैक के बाद क्या है की वह दिमाग अच्छा काम करता है शुब करिये पपा तू अंदर जा रहा है देख ज़रा संबल के हाँ और बेटा क्या बात है रामाचारी ऐसे क्यूं बैठे हो मोर्त का टाइम हो रहा है बेठा अंकल ये हाट अटेक के लिए जो टेबलेट लगती है वो आपने खाली ना नहीं वह देखो वहीं रखी है तो वह खाली जी है अरे तुम लोग ज़रा दो मिंट रुको ना क्या बत है पेठा उदास्कें हो कुछ कहना चाहते हो नई यह एसे कुई खास बत नहीं है अगर मैंने आपसे कुछ पूछा तु आपको कुछ होना नी चाहिए कल के मैच में इंडिया हार गई क्या है नई नई अंकल इंडिया विन जाहिर खाने पांच विकट लिया है ये जाहें आपको बुरा लगा क्या मुझे क्यों बुरा लगेगा पागल हूं क्या मैं पस इंडिया जीतनी चाहिए चाहे कोई भी जीता है चाहे सचिन हो या फिर गांगुली हो तुझे एक बात बताओ मुहमद अजरु दिन जब इंडिया का कैप्टन थाना तो इंडिया ने बहुत सारे मैचिस जीते थे जब देश की बात होती है तो हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्यन कुछ भी नहीं होता सिर्फ देश बड़ा होता है पानी पियोगे क्या अंकल पानी लेकिन क्यों सेफटी के ल आपने जो कहा करेक्ट है जब देश की बात आती है तो जातपात धरम की कोई एमियत नहीं होनी चाहिए ठीक उसी तरह जब बच्चों की लाइफ की बात आती है तो जाती धरम की एमियत नहीं होनी चाहिए ना अंकल आपको किसी भी सूरत में हार्ट अटक नहीं आना चाहि आपके बेटी की खुशिया ही आपके लिए सबसे जरूरी होनी चाहिए वो हिंदू से शादी कर रही है या मुसलिम से ये कोई जरूरी नहीं है अंकल आपकी बेटी फरहन नाम के मुसलिम लड़के से प्यार करती है ये बात आपको पता चली तो आपको कुछ हो जाएगा इसी डर से मैं आपको अंकल जरा अपने आपको संभालिए आपको हार्ट अटेक नहीं आना चाहिए अंकल गीता फरहन के साथ बहुत खुश रहेगी आप भी चाहते हैं ना कि आपकी बेटी खुश रहे दुनिया वाली क्या कहेंगे या आप मत सोचिए अंकल दो दिन आहू करेंगे तीसरे दिन सब कुछ भूल जाएंगे और अपनी अपनी जिन्देगी में बीजी हो जाएंगे अंकल लेकिन हम तो गीता की खुशिया चाहता है ना मेरा कहा मानिया अंकल मुझ पर विश्वास किजा मुझ पर विश्वास किजाएंगे अंकल क्या हुआ क्या हुआ रामचारी क्या हुआ बतााना पापा थैंक्स पापा थैंक्स पापा थैंक्यो सो मच्छ पराट रामचारी तो मेंटा है तु मेरा तु मेरा सिक्ष्मा बाई शाब सदाक्षाब वह अभी तो अभी तो यह था वह मैं उसे ढूंड के लाता हूं मूरत का टाइम होगे तो आप चलिया ना मैं उसे ढूंड के लाता हूं ए डबा यह रामाचारी कहा है उसने सब की जिन्दगी तो सुधार दी पर खुद की जिन्दगी बिगाड ली क्या हुआ कहना क्या चाहता है अरे बताना क्या हुआ दत्तु आज के बाद मैं तुम्हें परिशान नहीं करूंगी मैं शादी करके यहां से जा रही हूँ अब तुम खुश रहेगी क्या सच बता अभी तेरे दिल में रमाचारी नहीं है तु जूट बोल रही है जो कहानी खत्म हो गई है उसे क्यों दोरा रहे हो तु अपने आपको क्यों धोका दे रही है इतनी जिद अच्छी बात नहीं अच्छा क्या है बुरा क्या है मैं जानती हूँ तुम्हें सिखाने की पहनी है उससे पसंद नहीं था फिर भी उसने अपने पापा का मान रखने के लिए हां किया लेकिन तु उससे समझ नहीं पाई उसने गीता से शादी नहीं की उसने गीता और उसके लवर को एक किया है उसने आज तक सब का भला ही किया है उसने तुझे धोका नहीं दिया है ढोखा देने पर तुली है तू, एक बात बता, रामाचारी कैसा इंसान है ये मान नहीं जानती, तू भी नहीं जानती है क्या, उसके लिए तेरी जगह यहां है, सबसे उपर है, जो भी कर रही है, गलत कर रही है, तिब्या, तेरे बिना वो नहीं जी पाएगा, चोटी चोटी बातों को जानकर वो आज कितना बड़ा हो गया है, और उसके सामने आज मैं कितना छोटा लग रहा हूं, उसके सीने में कितना दर्द भरा है, कहां गया होगा वो रामाचारी? देखो, तुम यह मत समझो की मैं पागल हो गई हूं, हमारी शादी के दिन, हमारा स्वाकत करने के लिए मोर खड़ा रहेगा, और मैं इंदरतनुषकी उपर से चलकर आऊंगी, मेरी कदमों का हर निशान मेरे प्यार की गवाही देगा, और हमारी मुहबबत का साक्षी बनेगा, आज तक की हमारी जो भी यादे हैं उन्हें अपने दिल में समा लेना, ताकि शादी के बाद जब मैं तुम्हारे दिल में आऊ, मुझे अखेला पर नमहसूस हो, तुम्हारा दिल सिर्फ मेरे लिए धड़के, और आखिर में जब मैं नजर उठा कर देखूँगी, तो मुझे तुम दिखाई दोगे, दिव्या, चल, क्या सोच रही हूँ, मैं रामाचारी की हूँ, हाँ, तुम बहुत बड़ी गलती कर रही हो, नहीं मा, जो कुछ अब तक किया वो गलत था, अच्म ज मतरूगा, बड़ी तुम परो को, नहीं में जो कि अलाएंड़ी दोता का रही है। अशकर दिव्या, जो कि अलाएंगा शुम जी कर दोता के तुम शुम आचा आएंगो, नहीं में एका लगएज़ था, एक उलाएंगारा, एक वारा फूहिएलेंगा है। झाल झाल सर जी, आपको आपकी मारगरेट मिल गई थी, उसके बावजुद आप साथ नहीं ची सके, मुझे मेरी मारगरेट नहीं मिली, तो मैं कैसे चीऊँगा? झाल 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 तरी रमाचारी था नवी इस दो भॉझे मञनु डॉंग मार्गरेट मार्गरेट मैंने कहा चले जाओ तो चले जाओगे भूल जाओ कहोंगी तो भूल जाओगे तुमने कीता से शादी नहीं की तो आकर मुझे भी क्यों नहीं रोका मैं तुम्हें नहीं पहचानता क्या अगर मैं तुम पर और जोर लगाता तो गुस्से में तुम सचमों से शादी कर लेती वो सब तो ठीक है तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ पर हूँ दुखी होने पर रामचारी कहां मिलेगा यह इस मार्गरेट को नहीं पता चलेगा अब आगे क्या करना है मार्गरेट डर तो था कि तुम मिस हो जाओगी लेकिन मिसस बन गई अरे यहां पानी कहां मिलेगा यह हिच की पानी से नहीं जाने वाली उससे हाँ हाँ हाँ